जनगण मन अधिनायक जय हे bharat भाग्य विधाता। हमारे राष्ट्रगान में अधिनायक किसको कहा गया है? अधिनायक का मतलब होता है शासक, रूलर, जो रूल करता है। तो इसको लेके कुछ कंट्रोवर्सीज भी हैं। तो सबसे पहले इसका अर्थ जानेंगे, क्योंकि हर एक भारतीय के लिए बहुत ही जरूरी है कि हमारे राष्ट्रगान का क्या अर्थ है, क्या सही में अर्थ क्या है और क्या क्या गलत अर्थ निकाल के कंट्रोवर्सीज पैदा की गई थी और उन कंट्रोवर्सीज के बारे में भी जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस प्यारे से सेशन को। तो देखिए, राष्ट्रगान एक देशभक्ति गीत है जिसे ऑफिशियल तौर पे किसी भी देश द्वारा राष्ट्रीय पहचान की अभिव्यक्ति के लिए लिया जाता है। तो bharat का राष्ट्रगान जन गण मन नोबेल पुरस्कार विजेता rabindranath tagore जी द्वारा लिखा गया था और यह गीत bharat की राष्ट्रीय विरासत, देशभक्ति, गौरव और राष्ट्रीय निष्ठा को प्रदर्शित करता है। मूल रूप से बेसिकली यह बंगाली संस्कृत में लिखा गया भरो तो भाग्य विधाता नामक एक ब्रह्मो भजन था, जिसमें पांच श्लोक थे। और आज जो गान गाया जाता है, जो राष्ट्रगान है, वो इस गीत का एक अंश है, क्योंकि सिर्फ एक ही पैराग्राफ को bharat के राष्ट्रगान के रूप में लिया गया है। और ये पैराग्राफ, ये राष्ट्रगान देश की धार्मिक, क्षेत्रीय और सांस्कृतिक एकता और विविधता को दर्शाता है, राइट। तो उसके बारे में तो आप जब इसको गाते हैं तो आपको पता लग ही जाता है। सिर्फ कुछ एक शब्द ऐसे हैं, कुछ एक शब्द ऐसे हैं जहां पर हमें इसके अर्थ के बारे में उतनी क्लैरिटी शायद सबको नहीं है, ठीक है। तो ये गीत सबसे पहले 27 दिसंबर 1911 को कलकत्ता में इंडियन नेशनल कांग्रेस के एनुअल कॉन्फ्रेंस के दूसरे दिन गाया गया। और इंडिपेंडेंस के बाद 24 जनवरी 1950 को bharat के संविधान ने आधिकारिक तौर पे, ऑफिशियल तौर पे जन गण मन को bharat का राष्ट्रगान घोषित कर दिया। तो हमारे राष्ट्रगान का मूल अर्थ बहुलवाद है, मतलब प्लुरैलिटी, तो विविधता, जो हमारे राष्ट्र में जो विविधता है, चाहे वो भाषाओं को लेके हो, चाहे वो भौगोलिक विविधता हो, चाहे वो फेथ को लेके हो, राइट। तो ये संस्कृति, पंथ, जाति और धर्म के अंतर और एकता की भावना के बारे में बात करता है, जो हर भारतीय के अंदर है। अब देखते हैं इसको लेके जो कंट्रोवर्सीज हुई वो क्या थी, राष्ट्रगान के अराउंड क्या क्या कंट्रोवर्सीज हुई हैं। तो जन गण मन अधिनायक जय हे में अधिनायक किसके लिए कहा गया है, ये पूछा था राजस्थान के पूर्व राज्यपाल कल्याण सिंह ने, एक किसी कॉलेज में कुछ सेरेमनी थी वहां पे, कि अधिनायक किसके लिए कहा गया है। तो उनका कहना यह था कि ब्रिटिश टाइम में जो अंग्रेजी राजा थे, थे ना जॉर्ज द फिफ्थ, तो उनका गुणगान इसमें किया गया है और इसमें संशोधन होना चाहिए। चलिए अब एक बार नजर इसके इतिहास पर भी डालते हैं। देखिए, यह वही गाना था जिसे नेताजी सुभाष चंद्र बोस की आजाद हिंद फौज के लड़ाकों ने राष्ट्रगान के तौर पे अपनाया था। और यह गाना पहली बार 27 दिसंबर 1911 को इंडियन नेशनल कांग्रेस के कलकत्ता सेशन के दूसरे दिन का काम शुरू होने से पहले गाया गया है। तो अमृत बाजार पत्रिका में अगले दिन ये खबर साफ तरीके से छप गई और पत्रिका में कहा गया कि कांग्रेसी जलसे में दिन की जो शुरुआत थी वो गुरुदेव rabindranath tagore द्वारा रचित एक प्रार्थना से की गई।
rabindranath tagore जी को गुरुदेव सब कहते थे, ठीक है। तो बंगाली नामक अखबार में एक खबर ये आई कि दिन की शुरुआत गुरुदेव द्वारा रचित एक देशभक्ति के गीत से हुई। तो टैगोर का ये जो गाना था ये संस्कृत निष्ठ बंग भाषा में था और ये बात बॉम्बे क्रॉनिकल नाम की अखबार में भी छप गई। अब आपको पता है अखबारों का और मीडिया का रोल क्या रहता है, ठीक है, बात कुछ होती है उसको कई बार गलत तरीके से प्रेजेंट कर दिया जाता है और उससे कंट्रोवर्सी बन जाती है। तो ये वही साल था जब अंग्रेजी राजा, है ना, the king George the fifth अपनी पत्नी के साथ bharat के दौरे पे आए हुए थे। तो उस समय जो वायसराय थे लॉर्ड हार्डिंग्स, उनके कहने पे जॉर्ज द फिफ्थ ने बंगाल के जो डिवीजन था, बंगाल का डिवीजन उसको कैंसिल कर दिया, निरस्त कर दिया और उड़ीसा को एक अलग राज्य का दर्जा दे दिया गया। तो इसके लिए इसको देख के कांग्रेस बहुत, कांग्रेस बहुत खुश थी। तो कांग्रेस के जलसे में जॉर्ज द फिफ्थ की काफ़ी तारीफ की गई, प्रशंसा की गई और उन्हें धन्यवाद भी कहा गया। तो jana gana mana के बाद जॉर्ज द फिफ्थ की प्रशंसा में एक गाना गाया गया था। ये गाना रामभुज चौधरी द्वारा लिखा गया था और ये हिंदी में था और बच्चों ने इसे गाया था और इसके बोल थे बादशाह हमारा। तो कुछ ख-, अ, अखबारों ने इसके बारे में भी जानकारी दी, पर क्योंकि रामभुज चौधरी को ज़्यादा लोग नहीं जानते थे और आज भी आई थिंक बहुत कम लोग उनके बारे में जानते होंगे, क्योंकि दूसरी तरफ rabindranath tagore जी एक जाने माने कवि और साहित्यकार थे। तो जो सत्ता समर्थक अखबारें थी उन्होंने खबर कुछ ऐसे दी कि जिससे ऐसा लगा कि उस राजा की तारीफ में, उसकी प्रशंसा में ये गाना लिखा गया है और गाया गया है। तो तब से लेके आज तक ये विवाद चला आ रहा है कि भैया कहीं गुरुदेव ने ये गाना अंग्रेजों की प्रशंसा में तो नहीं लिखा था। अब इसके बारे में जो स्पष्टीकरण था वो इसके रचयिता टैगोर जी ने ही 1912 में स्पष्ट कर दिया कि गाने में वर्णित जो bharat भाग्य विधाता कहा गया है, किसे विधाता कहा गया है? क्या परमपिता को कहा गया है सर्वशक्तिमान, या फिर देश की जनता को कहा गया है, या कांग्रेस के समय में, उस समय जो इंग्लिश रूल था इंडिया पे, यूके का, तो क्या अंग्रेजी शासक को, उनके राजा को इसका bharat भाग्य विधाता कहा गया है? तो टैगोर ने कहा कि इसके दो ही मतलब हो सकते हैं। bharat भाग्य विधाता मतलब bharat की डेस्टिनी को, है ना, बनाने वाला, कंट्रोल करने वाला या तो सिर्फ देश की जनता है या फिर सर्वशक्तिमान ऊपर वाला है। ठीक है, तो टैगोर ने खुद इसके बारे में क्लैरिफिकेशन दे दी और इससे खारिज करते हुए, मतलब लोगों के ओपिनियन को खारिज करते हुए उन्नीस सौ उनतालीस में उन्होंने एक पत्र लिखा कि मैं उन लोगों को जवाब देना अपनी बेइज्जती समझूँगा जो मुझे इस मूर्खता के लायक समझते हैं कि मैं ऐसा कर सकता हूं। अब इस गाने की सबसे बड़ी खासियत यह भी थी कि उस वक्त फैली हुई जो आक्रामक राष्ट्रवादिता थी उससे ये बहुत परे था, क्योंकि उस समय राष्ट्रवादिता या राष्ट्रीयता का बेसिक, अ, मतलब क्या निकाला जाता था कि हम हैं तो ठीक है, दूसरा नहीं होना चाहिए, मात मारने काटने की बातें की जाती थी राष्ट्र के नाम पे। तो हमारे राष्ट्रगान में कोई हिंसा या मारने काटने की बातें नहीं थी, सिर्फ राष्ट्र की विविधता का गुणगान किया गया था। ये बहुत ही प्यारी बात है हमारे राष्ट्रगान को लेके। तो आप सबको ये बात का आई थिंक पता है, नहीं पता तो आई थिंक अब आपको पता लग गया।
तो गुरुदेव ने इसी दौरान एक छोटी सी पुस्तक भी प्रकाशित की, जो आई थिंक आज के बच्चे को ये बात सुनना बहुत ज़रूरी है। उस पुस्तक का शीर्षक था नेशनलिज्म। तो यहाँ पर उन्होंने कहा कि मेरा जो गीत है ये जन गण मन अधिनायक जय है, इसकी तर्ज पे ये समझाना मैं चाहता हूँ कि सच्चा राष्ट्रवादी नेशनलिस्ट वही हो सकता है जो दूसरों के प्रति आक्रामक ना हो। और यही मेरा भी आज आप सबसे यही अनुरोध है कि हम नेशन बिल्डिंग की तरफ सहयोग दें, कंट्रीब्यूट करें। और नेशन बिल्डिंग में हम कंट्रीब्यूट तभी कर पाएंगे जब हमारे सामने हमें जो भी करना है ज़िंदगी में, हमारे जो मूल्य हैं, हमारी जो वैल्यूज़ हैं ज़िंदगी में, हमारा जो उद्देश्य है, जो टारगेट है, वो स्पष्ट होना चाहिए और वो राष्ट्र के हित में होना चाहिए। कि हमारा उद्देश्य हमारे बारे में तो होता है कि मुझे क्या बनना है क्या नहीं बनना है, पर कहीं ना कहीं हमें ये भी याद रखना चाहिए कि हम जो भी करने वाले हैं, जो भी एफर्ट हम अपने लिए लगाने वाले हैं, वो अल्टीमेटली जाके देश हित में, राष्ट्र हित में, राष्ट्र की, राष्ट्र निर्माण में काम आएगा। तो इसलिए आक्रामकता छोड़ के हमें सृजनात्मक होने की आवश्यकता है, क्रिएटिव होने की आवश्यकता है, ठीक है। और धीरे धीरे अपनी हिंदी को भी और ज़्यादा इस्तेमाल करें, उपयोग में लाएं, ताकि ऐसा ना हो कि धीरे धीरे हम अंग्रेज़ी, ठीक है एक स्किल है, अंग्रेज़ी सीखनी चाहिए, आनी चाहिए, पर हिंदी राष्ट्रभाषा तो नहीं है, पर भारत के बहुत सारे राज्यों में जो बहुप्रचलित सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भाषा है वो हिंदी है, जो लगभग लगभग, ठीक है, सभी तो मैं नहीं कहूँगा, लगभग सारे लोग या मैक्सिमम लोग हिंदी समझते हैं और गांव में इंग्लिश तो नहीं समझते, हिंदी समझते। तो हमें अपनी जड़ों से, अपनी रूट से जुड़े रहने के लिए, अपनी संस्कृति को बचाए रखने के लिए हिंदी भाषा समझ भी आनी चाहिए, कभी-कभी इस्तेमाल भी करनी चाहिए। और इसके इस्तेमाल में, हिंदी बोलने में कभी भी हमें बुरा फील नहीं होना चाहिए, कभी शर्म नहीं आनी चाहिए, ठीक है। हम हमेशा गर्व महसूस करें, ठीक है। We should always be proud of कि हम हिंदी भाषी हैं, या आप जो भी, आप जिस भी स्टेट के हैं वहाँ का आपका जो भी लोकल लैंग्वेज है, ठीक है, आप उससे बोलें, उसे जानें, उसे इस्तेमाल करें और गर्व महसूस करें। चलिए तो इसी के साथ समाप्त करते हैं इस प्यारे से सेशन को। तो आपकी जो भी फीडबैक रही, जो भी आपको लगा है कुछ भी इंप्रूवमेंट्स के लिए, क्योंकि ये पहला सेशन है इस तरह का, तो कृपया और अपने सजेशंस, सुझाव दें हमें कमेंट सेक्शन में। एंड अगर आपको अच्छा लगा तो अपने दोस्तों तक इसे पहुंचाएं। धन्यवाद। जय हिंद, जय bharat.